या बाज़ अगर देना भी चाहें तो बाज़ उनको दूसरे जो है ये कहते हैं कि अरे तुम्हारे पास साढ़े सात तोले सोना थोड़ी है जो तुम ज़कात दो। जबकि इतनी मर्तबा खोल कर समझाया जा चुका कि साढ़े बावन तोले चांदी या साढ़े सात तोले सोना या है, ऑप्शनल रखा हुआ है कि इन दोनों में से किसी एक के निसाब के बकदर या इन दोनों में से किसी एक की कीमत के बकदर भी अगर कोई मालिक हो जाए तो वो साहिब निसाब हो जाता है। और आजकल के चांदी के रेट के हिसाब से अड़तीस से चालीस हज़ार कम से कम जो है ये बन रहे हैं, अड़तीस तो पक्के हैं और अगर थोड़ा ज़्यादा भी अगर कर ले आप तो चालीस। चालीस हज़ार रुपये के मिल्कियत का या चालीस हज़ार रुपये के बकदर किसी भी चीज़ का मालिक है, यानी रुपया है या चांदी है या सोना है, तो वो साहिब निसाब है। मतलब कि अगर समझो किसी के पास एक तोले के बकदर सोने के जेवरात हैं, एक तोले की कीमत तकरीबन साठ हज़ार हो रही है, मेरी बहनों आपको पता होना चाहिए, एक तोले की साठ हज़ार, जबकि साढ़े बावन तोले चांदी की कीमत चालीस हज़ार हो रही है। तब इस एतबार से साढ़े बावन तोले चांदी के निसाब को वो पहुंच चुके और सोना, चांदी और रुपया पैसा ये तीनों मिलाकर एक ही शुमार किए जाते हैं, इस पर तो ज़कात बनती है। हाँ, ज़रूरतें असली की चीज़ें उसमें शुमार नहीं होती। अब किसी के पास कार है, मोटर है, बंगला है, एसी है, घर के अंदर भारी भारी फ्रिज है, महंगे महंगे मोबाइल है, मगर ये सब क्या है, ये ज़रूरत की चीज़ें हैं, इस पे तो ज़कात नहीं आती। लेकिन सोना चांदी ये ज़रूरत असलिया में शामिल नहीं होता। असली ज़रूरत को समझे। बाज़ लोग इसमें भी कीड़े निकालते हैं कि भाई जेवर भी तो ज़रूरत की चीज़ है ना, भाई अगर कोई जेवर ना पहने तो मर जाएगा क्या? ये सब क्या है, ये बुख्ल की अलामतें हैं, अल्लाह की राह में खर्च न करने के बहाने हैं। जबकि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि तुम जायज़ हुदूद में अपने घर वालों पर भी अगर खर्च करोगे तो वो सबसे बेहतरीन खर्च करने वाला है। हुजूर ने क्या फरमाया, खैरुकुम खैरुकुम ली अहलिही, तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतर है। जो अपने घर वालों पर खर्च करता है वो उसके लिए बेहतरीन सदका होता है। तो घर वालों पर इंसान खर्च करे जो ज़रूरत के मुताबिक हो, और अगर इंसान हुकूक़ुल इबाद में कमी करे या हुकूक़ अल्लाह में कमी करे तो उसको भी बुख्ल कहा जाता है। कुरान करीम में फरमाया गया, वमन यूक़ शुह नफ्सिही फ़उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, कि जो लोग अपने हिर्स, अपने नफ्स के लालच से बचा लिए गए, बस वही कामयाब है।
इसी तरह हदीस पाक में आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम बुख्ल से दूर रहो, तुमसे पहली कौमें इसी बुख्ल, इसी कंजूसी की वजह से तबाह कर दी गई। चुनांचे इबलीस पुकार के कहता है कि सखी यानी देने वाला, दाता, ये मुझे इससे दुश्मनी है और बखील जो कंजूस होता है वो मेरा पक्का यार है। अब अगर शैतान की दोस्ती चाहती है, उसके यार बनना चाहते हैं तो शौक से बखीली कीजिए। हदीस पाक में आया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने कसम खाकर फरमाया कि मैं बखील को कभी भी अपनी जन्नत में दाखिल नहीं होने दूंगा। अब आप बोलेंगे इससे क्या लेना देना, मगर ये बहुत बड़ी चीज़ है। जो कंजूस है, जायज़ जगह में भी खर्च करने को अपने हाथ को रोकते हैं खर्च करने से, ऐसे लोगों को कान खोल कर ये सुनना चाहिए कि अल्लाह फरमा रहे हैं कसम खा के कि मैं ऐसे बखीलों को अपनी जन्नत में कभी भी दाखिल नहीं होने दूंगा। इसी से अंदाज़ा लगाएं कि अल्लाह ताला को बखालत से कितनी ज़्यादा नफ़रत है, लेकिन इसके बदले सखावत ये अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है। मगर एक बात जहन में रखें, सखावत का मतलब फजूल खर्ची भी नहीं है, हाँ, क्योंकि फजूल खर्च ये शैतान के भाई होते हैं। शरीयत ने एतदाल के साथ, दरमियाना रवि के साथ ज़िंदगी बताई है। एतदाल की ज़िंदगी गुजारेंगे तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नेमत की कदरदानी होगी। और ये जहन में रखें कि इंसान को जब अल्लाह ताला माल दे तो हराम से अपने आप को बचाने की कोशिश करे, इसलिए कि जो मुकद्दर में है वो तो आके रहता है, और जो मर्जी हो जाए, कुछ भी हो जाए, वो तो मिलना जो है वो मिल के रहता है। कितना ही क्यों ना करो। ये जो कहते हैं ना रिज़्क आसमानों में होता है, उसकी एक बात आपको समझाती हूँ कि बंदा, एक इंसान जो है उसके करीबी साथी का वो वाक़या बताता है कि दफ्तर में काम करता था, सारी उम्र जो है दफ्तर में काम करते करते उसने रिटायरमेंट ले ली। अल्लाह की शान के उनको कोई दस पंद्रह लाख रुपए दफ्तर के तरफ से रिटायरमेंट के बेनिफिट के तौर पर मिले। उन्होंने सोचा कि चलो अपने बच्चों के लिए कहीं इन्वेस्ट कर देता हूँ। उनका एक जानने वाला था, उनको उन्होंने जो है वो दस पंद्रह लाख रुपए पूरे दे दिए कि भाई तुम इसको बिजनेस में डाल लो और नफ़े में मुझे हिस्सा देते रहना। अब उन्होंने नेक नियति से वो दे दिए, क्या कह के कि तुम इसको कारोबार में लगाओ और जो बेनिफिट होगा वो मुझे देते रहो। मगर वो बंदा निकला बदनीयत, उसने दो साल में वो सारे के सारे पैसे जीरो करके उनको कह दिया कि भाई एक भी पैसा नहीं बचा। अब अंदाज़ा लगाओ कि जिसने जो है सारी ज़िंदगी की जमा पूंजी दे दी, अब वो ख़त्म हो गई तो करें तो क्या करें। कहने लगा जिस दिन उसने मुझे ये कि अब कोई पैसा नहीं, वो पूरी रात मुझे नींद नहीं आई, मैंने पूरी ज़िंदगी की कमाई उसके हवाले की और उसने यूं मेरे साथ धोखा किया, अब मैं क्या करूं, रिटायर हो चुका हूँ, नौकरी भी नहीं मिल सकती, कारोबार भी आता नहीं, अब किसी अल्लाह वाले के पास जाता हूँ। और कहने लगे कि एक अल्लाह वाले के पास गया, आंखों में आंसू, सारे आंसुओं की झड़ी लगी हुई है, रो रो के सुना रहे हैं कि मजलूम हूँ, मेरे साथ इतना बड़ा धोखा हुआ, मैं क्या करूँ।
अब जब वो अल्लाह वाले के पास जाते हैं तो वो उनको समझाते हैं, कहते हैं कि भाई एक बात जहन में रखो, तुम्हारा रिज़्क किसके ज़िम्मे है? तो आदमी कहता है कि अल्लाह के ज़िम्मे है। फिर दूसरा सवाल पूछते हैं कि अच्छा ये बताओ तुम्हारा रिज़्क ज़मीन में है या आसमान में? अब ये सवाल थोड़ा मुश्किल था। कहते हैं कि अब कहाँ है, मैं कैसे बताऊँ, आप बताओ कहाँ है। तो वो बुज़ुर्ग कहते हैं कि ख़जाने अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हमारे पास आसमानों में है। वफ़िस समाई रिज़्क़ुकुम, यानी रिज़्क़ के ख़जाने हमारे पास आसमानों में हैं और हम वहाँ से तुम्हारा रिज़्क़ आहिस्ता आहिस्ता उतारते हैं। तो वो कहते हैं कि जब रिज़्क़ आसमानों में है तो तुम्हारा रिज़्क़ तो वहाँ पड़ा होगा, और जिसने तुम्हारे पैसे ज़ाय किए वो तो दुनिया के ज़ाय किए हैं, जो ऊपर तुम्हारा जो ख़जाना है, जो रिज़्क़ है, वो तो ज़ाय नहीं हुआ। कहने लगा नहीं। तो फिर कहते हैं कि हिम्मत करो, कदम बढ़ाओ, एक वादा करो मेरे साथ, दिल में ये सोचो कि ए अल्लाह मैं रिज़्क़ हलाल के लिए कदम बढ़ा रहा हूँ, मेरे ऊपर रहमत फरमा, मैं किसी बंदे के साथ ज़्यादती नहीं करूँगा, मेरे साथ कोई ज़्यादती करेगा तो मैं तेरी रज़ा के लिए उसको माफ़ करूँगा। ये सारी बातें उन्होंने उसको कही और कहा कि सबसे पहले उसको भी माफ़ कर दो जिसने जो है तुम्हारे पैसों को हड़प किया था, क्योंकि अल्लाह माफ़ी को पसंद करते हैं, और अपना काम शुरू करो। तो वो अल्लाह का बंदा खुद अपनी रुदात सुना के कहता है कि मैंने अपना काम जो है अल्लाह का नाम लेकर चंद हज़ार रुपये से शुरू किया, अल्लाह ताला ने मेरे काम को ऐसे समेट लिया, उसकी रहमत ने मेरा हाथ ऐसे पकड़ा कि अगले चंद सालों में जो है फिर वो करोड़ों रुपयों की मिल्कियत का मालिक बन गया। करोड़ों की डील करते हैं। एक वक्त वो था कि जब हज़ार मुश्किल से मिलते थे, मगर अब करोड़ों में डीलिंग हो रही है। तो बताना है मेरी बहनों की परेशानी किस बात की, जब अल्लाह ताला रिज़्क़ दे तो बंदा हराम की तरफ कदम न उठाए, हलाल की तरफ सोचे कि अल्लाह देने वाला है, अल्लाह ज़रूर देते हैं। अब दिल में एक सवाल ये पैदा होता है कि हमारे दिल को खर्च करना पसंद ही नहीं आता, दिल ही नहीं करता खर्च करने को, तो क्या करें? यानी यूँ कह सकते हैं कि दिल में अगर बुख्ल की बीमारी आ जाए तो क्या करना चाहिए, उसका क्या हल है? इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं उसका एक ही हल है कि अपने दिल पर जब्र करके, ज़बरदस्ती करके अपने माल को अल्लाह के लिए खर्च करो। फिर जब खर्च करने लग जाओगे फिर दिल में उसकी दिलचस्पी लेना शुरू हो जाएंगी। यानी ये ऐसी ही मिसाल है कि बाज़ लोगों से कहे कहा जाता है ना कि भाई खाना खाओ, कहते हैं नहीं खाने को दिल ही नहीं, भूख नहीं है। उनसे कहा जाता है अरे भाई एक लुकमा खाओ, वो कहते हैं अरे नहीं एक की नहीं, एक की भी गुंजाइश नहीं। उनसे कहते हैं अरे बैठो तो सही, चखो तो सही। मगर जब वो बैठते हैं जहाँ उनका एक लुकमा खाने को दिल नहीं था वहाँ एक रोटी खा लेते हैं।
यानी जब बैठते हैं तो फिर दिल क्या हो जाता है? खुद ब खुद बन जाता है। यही हाल उस बखील का भी है कि अगर दिल बखील है, खर्च करने को नहीं चाहता तो दिल पर ज़बरदस्ती करके अल्लाह के राह में पहले खर्च करना शुरू तो करे, जो हुकूक़ुल इबाद हैं उन पर खर्च करे और जब खर्च करने लगेंगे तो अल्लाह ताला खुद ब खुद दिल को भी उसके मुताबिक ढाल देते हैं। और हमको तो ऐसा कुछ खर्च करना नहीं है जैसे हमारे बुज़ुर्गों ने किया। कुछ खुशनसीब ऐसे भी गुजरे हैं जिनको अल्लाह ताला ने माल भी दिया है और उस वो माल के ज़रिए अल्लाह का कुर्ब भी हासिल कर रहे होते हैं। जैसे हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला इतना खर्च करते थे, इतना खर्च करते थे, कभी मुसलमानों के लिए पानी का कुआँ लेके वक्फ कर रहे, कभी पूरा के पूरा काफिला ऊँटों का सामान से भरा हुआ वो पूरा खरीद लिया और अल्लाह की राह में दे रहे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला को अल्लाह ताला ने माल भी खूब दिया था और वो इसको इस्तेमाल भी खूब करते थे। वो वाक़या आपने सुना होगा ना कि मदीना में जो है पानी की कमी थी और एक कुआँ था जो यहूदियों का था, वो पानी बेचता था, मतलब पानी लोगों को जो है पैसों से देता था। अब लोगों को बड़ी तंगी होती थी कि पानी ख़रीदने के लिए पैसे देने पड़ते थे। हज़रत उस्मान गनी उसके पास गए और कहा कि भाई कुआँ बेच दो। उसने कहा कि मैं क्यों बेचूं, मुझे तो पैसे मिलते हैं। उसने कहा कि मुँह, हज़रत उस्मान कहते हैं कि मैं मुँह मांगी कीमत दे दूँगा तुमको। कहा कि नहीं, अगर तुम एक मरतबा भी दे दोगे तो मेरा तो क्या हो जाएगा बिजनेस, एक मरतबा यानी एक जितने आपने पैसे दिए वो एक मरतबा कहा कि ख़त्म कर दूँगा, मगर ये तो मेरा अच्छा खासा बिजनेस है, रोज़ का चल रहा है, मैं क्यों बेचूं। हज़रत उस्मान गनी भी बिजनेसमैन थे, कहने लगे कि ठीक है मैं तुझे एक मशवरा देता हूँ, अगर तुझे अच्छा लगे तो तू कर लेना। वो कहता है क्या? तो कहे पूरी कीमत जो तुम्हारे समझ में आती है, जितनी कीमत का तुमको कहना है वो तुम मुझसे ले लो और आधा पानी मुझे बेच दो। आधा पानी मतलब एक दिन मैं इस्तेमाल करूँगा, एक दिन तुम। उसने सोचा कि अरे ये तो बड़े काम की चीज़ है कि चलो पैसे भी पूरे मिल जाएँगे और मैं जो चाहता हूँ कि एक दिन में पानी ये इस्तेमाल करे एक दिन में, तो जिस दिन मेरी बारी रहेगी उस दिन मैं पानी बेचता भी रहूँगा। चुनांचे हज़रत उस्मान गनी को उसने ये कहा कि ठीक है मैं तैयार हूँ। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला ने उसको पैसे दे दिए और एक दिन खुद जो है निकालने लगे, एक दिन वो निकालने लगा। चंद दिन में जब हर चीज़ हर तरह से सेट हो गई, हज़रत उस्मान गनी ने ऐलान करवाया कि मेरी बारी के दिन जो भी पानी भरेगा वो पानी मुफ्त ले जाएगा, फ्री में पानी। अब भला बताओ लोगों को एक दिन पानी जब फ्री मांगने लगा तो पैसे से कौन खरीदे? सारे लोग जो है वो फ्री वाले दिन आकर सब अपने जो है बर्तन भर लेते और दूसरे दिन इंतजार करते, फिर तीसरा दिन आता फिर भर लेते। यानी जिस दिन वो बेच रहा होता था उस दिन कोई ग्राहक उनके पास नहीं रहा। अब चंद दिनों में यहूदी के पास जब कोई ग्राहक आया ही नहीं तो वो दिल में आया कि चलो बाकी आधा हिस्सा भी बेच दूं। वो खुद ही आता है और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कुछ और पैसे देकर बाकी हिस्सा भी बेच देता है। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वो सारा जो है मुसलमानों के लिए वक्फ कर दिया।
देखो अल्लाह ने कैसे उनको नेमत दी थी और उन्होंने कैसे उसका इस्तेमाल किया। ये बात जहन में रखना कि हमारी ज़रूरियात सिर्फ यहाँ की नहीं है, सिर्फ उस दुनिया के हद तक नहीं है मेरी बहनों। यहाँ की हम जितनी भी ज़िंदगी है, सत्तर साल अस्सी साल, यहाँ तो हम रहेंगे, लेकिन आगे हमेशा हमेशा हमें रहना है। बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि जितना यहाँ रहना है उतना ही यहीं की कोशिश करो। जितना यहाँ रहना है उतना यहाँ के लिए कोशिश करो, और जितना आगे रहना है उतना आगे के लिए कोशिश करो। अल्लाह ताला जिस बंदे को दुनिया का सेठ बनाए उसे लाजिमन ये कोशिश करनी चाहिए कि नेक कामों में खर्च करते रहें ताकि अल्लाह ताला उसे जन्नत में भी सेठ बनाए। याद रखें मेरी बहनों, कुछ लोग मालदार होते हैं और कुछ माल के चौकीदार होते हैं। मालदार और माल के चौकीदार दोनों में फ़र्क है। मालदार तो वो कि जिसको अल्लाह ने दिया भी खूब और अल्लाह के रास्ते में खर्च भी खूब कर रहा है, अल्लाह की रज़ा के लिए दोनों हाथों से खर्च करते हैं और ऐसे खर्च करते हैं कि अगर इस हाथ से खर्च किया तो उस हाथ को पता नहीं चलता। ये आखिरत बना रहे हैं अपनी। और माल के चौकीदार कौन है? जो सुबह उठ के बैंक स्टेटमेंट देखते हैं कि अब अकाउंट में इतना है, फलां जगह इतना, फलां जगह इतना पैसा। हकीकत में ये माल के चौकीदार हैं। ये बंदा जो है, जो माल का चौकीदार बना फिरता है, कुछ सालों के बाद जब इस दुनिया से चला जाएगा ना, औलाद उस माल पर अय्याशी करेगी और बाप को क़यामत के दिन उसका हिसाब देना पड़ेगा। इसलिए अल्लाह के रास्ते में खूब खर्च करें। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कसम खाकर फरमाया, जो बंदा अल्लाह के राह में खर्च करता है, अल्लाह ताला उस सदक़े की वजह से उसके माल को कम नहीं होने देते। माल हमेशा ज़्यादा होता है, सिर्फ किसकी वजह से? सदक़े की वजह से। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐसे ही कोई बात फरमा देते तो भी बहुत काफ़ी थी सच्चाई के लिए, हमारे यकीन करने के लिए, लेकिन आपने कसम खाकर ये बात इरशाद फरमाई, क्या अब भी हम यकीन नहीं करेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, अनफिक बिलाल वला तख्श मिन ज़िल अर्श इतलाल, कि बिलाल खर्च करो और अर्श वाले से तुम कमी की उम्मीद न रखो, वो हरगिज़ कम होने नहीं देगा। मैंने आपको एक मिसाल बताई थी बहनों, शायद आपके जहन में हो या न हो। खर्च करने को अरबी में इन्फाक कहा जाता है।
इन्फाक क्यों कहते हैं? देखो, अरबी का एक लफ्ज़ है नफ़क, और नफ़क कहते हैं टनल को, जिसके माना आते हैं सुरंग। रास्ता, पहाड़ी रास्ता अगर है ना तो उसको जो है पार करने के लिए सुरंग या अलग अलग ज़बान में कोई उसको बोगदा कहता है, कोई सुरंग कहता है, कोई गुफा कहता है, जिसमें से एक तरफ़ से गाड़ियाँ दाखिल होती हैं और दूसरी तरफ़ से निकलती रहती हैं। तो देखें यहाँ पर एक अजीब बात मैं आपको बता रही हूँ, अरबी में इसको नफ़ख कहते हैं। तो टनल या नफ़ख में से पहले वाली ट्रैफ़िक अगर निकलती है, जो आगे ट्रैफ़िक गई है, अगर वो दूसरी जानिब से बाहर निकलती है, तभी अंदर नई ट्रैफ़िक दाखिल हो सकती है। और अगर अंदर जाने वाली ट्रैफ़िक क्या हो गई, अंदर ही रुकी रही तो बाहर की ट्रैफ़िक जो गाड़ियाँ हैं वो अंदर दाखिल नहीं हो सकती। आपने गौर करके देखा होगा कभी सफ़र करते हुए कि अगर कुछ गाड़ियाँ अंदर रह गई ना तो फिर बाकी की गाड़ियों के आगे जो है ट्रैफ़िक जाम का सिग्नल लगा दिया जाता है, वो अंदर जा ही नहीं सकती। तो जैसे ये टनल में, इस नफ़ख में ट्रैफ़िक जो है अगर निकलती रहेगी तो नई ट्रैफ़िक आती रहेगी। इसी तरह ये जो अल्लाह के रास्ते में बंदा खर्च करता है, इसमें भी यही है कि पहले खर्च करेंगे तो फिर और नया आएगा। और अगर खर्च नहीं करेंगे, जितना है उतना ही रुका रहेगा और नया आमदनी या नया पैसा जो है उसके पास बिल्कुल भी नहीं आएगा। सुबहान अल्लाह, क्या कॉन्सेप्ट है आपने देखो कि निकालोगे तो और भेजेंगे, नहीं निकालोगे तो भेजेंगे भी नहीं। इसीलिए इन्फाक जो कहा जाता है खर्च करने को, इसीलिए कहा जाता है वो नफ़क से बना हुआ है कि खर्च करते रहो और माल आता रहेगा। हुजूर ने फरमाया, अनफिक युनफक अलैक, कि खर्च करो तुम पर भी खर्च किया जाएगा। यानी अल्लाह ताला के रास्ते में अगर खर्च करोगे ना तो अल्लाह ताला तुम पर खर्च करेगा, यानी तुमको अता करेगा। और बाज़ बुज़ुर्गों ने यह भी फरमाया है, अनफिक माफिल जैब यातीका मिनल गैब। क्या फरमा रहे? अनफिक माफिल जैबी, खर्च करो जो तुम्हारे जेब में है, यातीका मिनल गैबी, तो वो आएगा जो कि गैब में है। इंग्लिश में किसी ने इसका तर्जमा किया, spend and God will send. Spend यानी खर्च करते रहो तो अल्लाह ताला सेंड करेगा, भेजेगा। अगर स्पेंड नहीं तो सेंड भी नहीं। चुनांचे दीन के लिए खर्च नहीं करते, इसलिए अल्लाह ताला ऊपर से भेजते भी नहीं। रोना रो रहे हैं कि भाई रिस्क में बरकत ही नहीं रही, खूब कमा रहे हैं मगर पता नहीं कहाँ जा रहा, समझ ही नहीं आ रहा, क्या करें क्या ना करें। भाई अल्लाह के राह में खर्च करते रहो।
इतना भी नहीं कि खुद कंगाल हो जाओ, मैंने शुरू में बताया। लेकिन जो जायज़ मकामात है वहाँ पर भी रुकना, ये तो बखीली है, इस सिफत से अपने आप को बचाए रखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे होते हैं जिनको अल्लाह ताला इसलिए रिज़्क़ ज़्यादा देता है कि वो उनके ज़रिए से अपनी मखलूक को पहुंचाना चाहता है। गोया ये पोस्टमैन है, डाकिए होते हैं, अल्लाह उनकी ज़रूरत से बहुत ज़्यादा उनको क्यों दे देता है? इस वजह से कि अगर ये इस पैसे को अल्लाह की मखलूक तक, नेक कामों तक पहुंचाते रहेंगे तो अल्लाह उनको बरकत देते रहेंगे। जब ये पहुंचाना छोड़ देंगे, अल्लाह उनके बजाय किसी और को अपना डाकिया बना लेंगे। ज़ाहिरी बात है, जब अगर पोस्टमैन अपना काम ही ना करे तो उसको नौकरी पे रखा जाता है कि फिर भाई वो लेटर जो है या हमारे कुरियर, हमारे सामान हम तक पहुंचाता ही नहीं है, उसको हम नौकरी से फ़ौरन निकाल देते हैं कि भाई जब ये अपना काम ही नहीं कर रहा तो इसको रख के क्या फ़ायदा, चलो इसकी जगह कोई और दूसरा लगा दो। तो मालूम हुआ कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी को नेमत देता है तो सारी के सारी उसके अपने पेट के लिए तो नहीं होती, उसमें औरों का भी हिस्सा होता है। तो किसका? अपने घर वालों का, करीबी रिश्तेदारों का, उन पर भी खर्च करें, गरीबों मिस्कीनों पर खर्च करें, मसाजिद में, मदारिस में जो अल्लाह के काम और भी दीगर हो रहे हैं उन पर खर्च करे और अपनी आखिरत को बनाए। जब अल्लाह ताला माल बढ़ा दे तो ज़रा दिल भी बड़ा मांगे। माल का बड़ा होना और चीज़ है और दिल का बड़ा होना और चीज़ है, दोनों में फ़र्क है। आप गौर करके देखें कितने लोग ऐसे होते हैं कि उनके पास माल दौलत तो हो, बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन खैर के कामों पर खर्च करने की तौफीक नहीं मिलती, जान चुराते हैं। और बाज़ ऐसे होते हैं कि जिनको जो है अल्लाह ने दिया तो कुछ नहीं होता, लेकिन वो खूब खर्च करना चाहते हैं, यानी उनका दिल करता है कि कहाँ करूँ कहाँ ना करूँ। मौलाना पीर जुल्फ़िकार साहब नक्शबंदी दामत बरकातुहुम वो बताते हैं कि एक मर्तबा वाशिंगटन में उन्होंने दारुल हुदा के नाम से एक मरकज़ बनाया। अब जब उन्होंने बताया, लोगों के अंदर खुशी की लहर चल रही थी। तकरीबन दो ढाई मिलियन डॉलर की वो इमारत थी जिसकी फाइनल पेमेंट करनी थी और लोग खुद ब खुद आकर पैसे दे रहे थे। असल में जो है वाशिंगटन में ये कॉलेज की बिल्डिंग थी जिसको ख़रीद कर मस्जिद और मदरसे में चेंज कर दिया गया था। अब वाशिंगटन एरिया में ये सबसे पहली मस्जिद जो मुसलमानों को अल्लाह ताला ने इतनी प्राइम जगह पर अता फरमाई, एक वो वक्त के जब पांच बंदे जुमा की नमाज में शरीक होते थे तो हम सजदा शुक्र अदा करते थे।
तो फरमा रहे हैं कि जब पांच बंदे जुमा की नमाज में शरीक होते थे तो हम सजदा शुक्र अदा करते थे, लेकिन हुआ ऐसे कि जब पाकिस्तानी एम्बेसी वालों ने वैगन भेजना शुरू कर दी तो उनके अमले के 25 बंदे उसमें आ गए, पाँच से तीस, फिर बढ़ते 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 जुमा भी उसके अंदर पढ़ी जाने लगी। तो वो बता रहे हैं कि मामला जो है उसकी पेमेंट करने का जब वक्त करीब था, एक साहब आए, कहने लगे कि हज़रत मेरी हालत तो ये है कि मैं दस डॉलर भी मस्जिद के लिए नहीं दे सकता, दस डॉलर भी मस्जिद के लिए नहीं दे सकता, आप बस ज़रा मेरा पर्दा रख लेना, लोग मुझसे भी आकर पूछेंगे, मैं इनको कह दूंगा कि मैंने हज़रत से बात कर ली है। एक साहब आके क्या कह रहे हैं, मेरी हालत ये कि मैं दस डॉलर भी मस्जिद के लिए नहीं दे सकता, मगर आप मेरी लाज रखना, क्योंकि लोग मुझे आकर पूछेंगे ना कि भाई तुम भी दो तुम भी दो, तो मैं उनको कह दूंगा कि मैंने हज़रत से बात कर ली है। यानी वो लोग क्या समझेंगे कि उसने भी हिस्सा डाल दिया। हाँ, तो हज़रत कहते हैं कि मैंने उससे कहा बहुत अच्छा, खर्च करने में तो खुशदिली की बात है, जो दिल की खुशी से जितना भी दे वो तो पर, पैसा बरकत वाला होता है। तो वो कहते हैं हज़रत कि चलो बहुत अच्छा। अब उसने लोगों को यही कहना शुरू कर दिया कि जी मैंने हज़रत से बात कर ली है, यानी ऐसी बात कही कि जिससे जो है लोगों ने समझा कि शायद बहुत बड़ी अमाउंट उसने दे दिया है। और पीर साहब भी बिल्कुल खामोश कि अगर किसी का पर्दा रहे तो चलो बहुत अच्छा है। किसी ने पूछा कि भाई फलां ने पैसे दिए, वो कहते हैं हाँ उसने आकर अपनी बात कर दी है। लोग मुतमईन हो गए। एक हफ्ते के बाद एक नौजवान आया, बैत हुआ, कहने लगा कि बस मैंने आज सच्ची तौबा कर ली हजरत, मैंने आज सच्ची तौबा कर ली, मैं बहुत गुनाहगार हूँ। एक सिंगर जो है वहां पर आई हुई थी, उसका शो चल रहा था, मैं वहां गया और वहां जाने के बाद मैंने देखा कि बहुत सारे लोग वहां गए हुए थे। उसने पता नहीं कैसे इसी बंदे का नाम लिया कि हजरत सबसे आगे टिकट खरीदने वाला वो बंदा था जिसने अपने घर के ग्यारह बंदों के लिए सौ डॉलर फी आदमी के हिसाब से टिकट खरीदे थे। कौन से बंदे का नाम लेके कह रहा है? उसका जिसने हजरत के पास आकर कहा था कि लोगों से आप कह देना कि मैंने आपसे बात कर ली है। यानी इसमें पैसा देने के लिए उसने क्या किया, हजरत से कहा कि मेरे पास दस डॉलर भी नहीं, लेकिन उसके मुतालिक दूसरा बंदा आके कह रहा है कि एक सिंगर के शो में मैंने उसको देखा है कि अपने ग्यारह लोगों के लिए सौ सौ डॉलर के एतबार से, मतलब तकरीबन ग्यारह सौ डॉलर उसने सिर्फ उस नाच गाने वाले शो के लिए खरीद डाले। हजरत कहते हैं हैरान रह गया मैं कि ये जो बंदा आकर बयान दे रहा है कि मैं मस्जिद के लिए नहीं खर्च कर सकता, क्या वो किसी का नाच गाना सुनने और देखने के लिए ग्यारह सौ डॉलर के हिसाब से खर्च कर सकता है?
तो हज़रत ये वाक़या बयान करके कहते हैं कि उस दिन ये बात मेरे समझ में आई कि वाकई अगर अल्लाह ताला हलाल का माल देता है तो फिर उसको खैर के रास्ते में ख़र्च करने की तौफीक भी देता है। लेकिन अगर माल के लिए दस डॉलर की तौफीक नहीं और गुनाह के लिए ग्यारह सौ डॉलर खर्च कर रहे आज यही हाल हम लोगों का भी है। हम में से कई आप को ऐसे नज़र आएँगे कि जिनको नेकियों के कामों में खर्च करते हुए जान जाती है, लेकिन वही दुनिया के रीत रिवाज के खातिर, शादी ब्याह के फजूल फ़ंक्शन के खातिर, दुनिया के लोगों को खुश करने के खातिर हज़ारों रुपये खर्च कर रहे हैं। वहाँ ज़र्रा बराबर भी ख्याल दिल में नहीं आता कि हम जो है किसी गुनाह के काम में लगे हुए। इसीलिए इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि हम माल के खर्च करने से माल के आमदनी का अंदाज़ा लगाया करते थे। अगर माल हलाल तरीके से आ रहा है तो हलाल जगह पे, यानी अगर हम किसी को देखें कि वो क्या कर रहा है, जायज़ कामों में, अल्लाह को राज़ी करने वाले कामों में खर्च कर रहा है, तो समझे कि उसकी आमदनी भी हलाल है। और अगर कोई नेक कामों में खर्च न करके सिर्फ फजूल खर्ची में, दुनियादारी में, अय्याशी में, गलत कामों में इस्तेमाल करता है, कहीं शराब की दुकानों पे, कहीं क्लबों में, कहीं नाच गानों में, कहीं इसमें उसमें, तो अंदाज़ा लगा लें कि शायद फिर उसका माल जो है क्या है, गलत तरीके से आ रहा है, इसलिए गलत तरीके ही पर खर्च हो रहा है। अगर दीन पर खर्च हो रहा है तो उसका मतलब है कि माल हलाल है, और अगर बुराइयों पर खर्च हो रहा है तो इसका मतलब है कि माल हराम का है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें ये नेमत अता भी फरमाए और इस नेमत को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल करने की तौफीक भी अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन मा हुवा अहलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।